Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, weekly करंट अफेयर की हमारी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 14 जनवरी से लेकर 20 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ लेना है या फिर Monthly Current Affairs की अगर आपको पीडीएफ लेना है तो आप crazy GK trick application download कर लीजिए, वहां पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस वीक का पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आता है। हाल ही में भारतीय शास्त्रीय संगीत गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन हो गया। डॉक्टर प्रभा अत्रे किस घराने से संबंधित थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आने वाली एग्जाम में देखिए ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। जनवरी के स्टार्टिंग में ही किराना घराने की भारतीय शास्त्रीय संगीत गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन पुणे में हुआ। यहाँ पर हमने देखिए किराना घराने की बात करिए तो उत्तर प्रदेश के शामली जिले की तहसील कस्बा किराना से संबंधित हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का एक घराना है। इस घराने के संस्थापक कौन है? अब्दुल करीम खान है। किराना घराने की और भी देखिए इंपॉर्टेंट हस्तियां हैं, हीराबाई, बेगम अख्तर, भीमसेन जोशी, गंगूबाई हंगल। इनसे एग्जाम में क्वेश्चन देखिए पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को भी। यहाँ पर डॉक्टर प्रभा अत्रे के देखिए कुछ अचीवमेंट्स की बात करें तो रिसेंटली 2022 में इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। 2002 में इन्हें पद्म भूषण दिया गया था। 1990 में पद्मश्री और 1991 में संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। तो भारतीय शास्त्रीय संगीत की काफ़ी बड़ी हस्ती डॉक्टर प्रभा अत्रे का हाल ही में निधन हो गया। किराना घराने से संबंधित थी। ए आंसर यहाँ पर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। दोरजी शेरिंग लेप्चा को किस राज्य के राज्यसभा के लिए निर्वाचित किया गया है? देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, स्पेशली सेवन सिस्टर्स से रिलेटेड या उसके आसपास के जो स्टेट हैं उनसे देखिए नॉमिनेट होने वाले राज्यसभा के मेंबर का नाम जो है एग्जाम में पूछा जाता है। तो हाल ही में ही देखिए दोरजी शेरिंग लेप्चा को सिक्किम से राज्यसभा की एकमात्र सीट के लिए राज्यसभा का सदस्य जो है निर्विरोध निर्वाचित किया गया है। दोरजिंग शेरिंग लेप्चा वर्तमान में सिक्किम के ग्रंथांग मांगचोंग विधानसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा सिक्किम, डी आंसर। अगला क्वेश्चन लेते हैं। पंजाब के त्योहार लोहड़ी में प्रकृति के किस तत्व की पूजा की जाती है? तो हाल ही में ही 13 जनवरी को त्योहार लोहड़ी जो है वो पंजाब में मनाया गया। लोहड़ी त्योहार में प्रकृति के पांच तत्व आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी में से अग्नि तत्व की पूजा की जाती है। लोहड़ी त्योहार एक प्रसिद्ध लोकप्रिय शीतकालीन लोक त्योहार है जो फसलों की कटाई और सर्दियों में मौसम के अंत का प्रतीक होता है। ये मुख्यतः हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, पंजाब के त्योहार लोहड़ी में प्रकृति के किस तत्व की पूजा की जाती है? अग्नि की। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव 2024 राजस्थान के किस जिले में हुआ है?
अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव का आयोजन राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा हर वर्ष किया जाता है। इस महोत्सव के दौरान राजस्थान के प्रमुख लोक नृत्य जैसे कालबेलिया, अग्नि नृत्य और बहुत सारे पारंपरिक उत्सव जो है वो आयोजित किए जाते हैं। इसका उद्देश्य क्या है? राजस्थान में पर्यटन को बढ़ावा देना। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? राजस्थान के बीकानेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। मकर विल्लकु निम्न में से किस राज्य में मकर संक्रांति पर आयोजित एक वार्षिक उत्सव है? देखिए, मकर विल्लकु जो है ये केरल के सबरीमाला मंदिर में मकर संक्रांति पर आयोजित एक वार्षिक उत्सव है। मकर संक्रांति त्योहार सूर्य के उत्तरायण होने पर मनाया जाने वाला एक फसल उत्सव है। ये एक हिंदू त्योहार है जो कि प्रत्येक वर्ष माघ महीने में, जो कि जनवरी माह में पड़ता है, उस समय मनाया जाता है। अलग अलग राज्यों में मकर संक्रांति को अलग अलग नाम से सेलिब्रेट किया जाता है। जैसे तमिलनाडु में पोंगल के नाम से सेलिब्रेट किया जाता है, गुजरात में उत्तरायण, पंजाब हरियाणा में लोहरी, असम में भोगोली बिहू। तो इस तरीके से अलग अलग स्टेट में अलग अलग नाम से इसको सेलिब्रेट किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, मकर विल्लकु किस राज्य में मकर संक्रांति पर आयोजित एक वार्षिक उत्सव है? केरल राज्य में। सी आंसर। हाल ही में मशहूर शायर मुनव्वर राणा का निधन हो गया। इन्हें किस कविता के लिए 2014 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो फ्रेंड्स देखिए, काफ़ी मशहूर शायर मुनव्वर राणा का इकहत्तर साल की उम्र में हाल ही में निधन हो गया। 2014 में देखिए इनकी कविता शादाब के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इनकी कुछ प्रमुख पुस्तकें भी हैं, जैसे गजल गांव, पीपल छांव, बदन सराय, नीम के फूल, ये सब देखिए इनकी बहुत ही प्रमुख पुस्तकें हैं। तो इन चीज़ों को भी दिमाग में रखिएगा। मशहूर शायर मुनव्वर राणा का निधन हो गया 2014 में। देखिए किस कविता के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? शादाब। बी आंसर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस महिला खिलाड़ी ने फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड 2023 जीता है? तो हाल ही में ही देखिए फीफा द्वारा फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड 2023 की घोषणा की गई है। तो 2023 में स्पेन की महिला फुटबॉल खिलाड़ी हैं एटाना बोनमाती को FIFA female best player award 2023 प्रदान किया गया है। इन्होंने पहली बार देखिए फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड का खिताब अपने नाम किया है। वहीं अगर पुरुषों में बात करें तो इस श्रेणी में अर्जेंटीना के देखिए खिलाड़ी हैं लियोनल मेसी, उनको FIFA men's best player award 2023 प्रदान किया गया है। तो ये दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा। आठवीं बार FIFA men's best player award जो है वो जीता है लियोनल मेसी ने। पिछले ही साल 2023 में अक्टूबर में इन्हीं दोनों को बेलन डी ओर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो ये चीज़ भी आप दिमाग में रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
पिचहत्तरवें एमी अवार्ड 2024 में निम्न में से किसने बेस्ट कॉमेडी सीरीज का पुरस्कार जीता है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में ही पिचहत्तरवें एमी अवार्ड की घोषणा की गई। National Academy of Television Arts and Science द्वारा पिचहत्तरवें एमी अवार्ड का आयोजन जो है अमेरिका के लॉस एंजलिस में किया गया, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड अगर हम डिस्कस करें तो देखिए ड्रामा सीरीज में बेस्ट सीरीज का अवार्ड दिया गया सक्सेशन को। वहीं बेस्ट कॉमेडी सीरीज की बात करें तो the beer को ये पुरस्कार जो है वो दिया गया है। तो यहाँ पर डी आंसर बिल्कुल सही होगा, the beer. Emmy पुरस्कारों की बात करें तो ये टेलीविजन के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1949 में इसकी शुरुआत हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा इस चीज को। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। प्रसिद्ध धनु यात्रा का संबंध किस राज्य से है? देखिए, दुनिया की सबसे बड़ी ओपन थिएटर के रूप में माने जाने वाली प्रसिद्ध 11 दिवसीय धनु यात्रा जो है ये ओडिशा राज्य से संबंधित है। छिहत्तरवीं धनु यात्रा जो है हाल ही में देखिए ओडिशा में आयोजित की गई। धनु यात्रा जो है बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के रूप में आयोजित की जाती है। यह महोत्सव कृष्ण लीला पर आधारित होता है और इसमें कृष्ण और उसके मामा कंस की पौराणिक कहानियां जो है वो दिखाई जाती हैं। भारत सरकार के सांस्कृतिक विभाग ने 2014 में धनु महोत्सव को राष्ट्रीय महोत्सव का दर्जा दिया था। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है, किस राज्य से संबंधित है धनु यात्रा? ओडिशा से संबंधित है। ओडिशा में देखिए और भी देखिए उत्सव जो है वो बहुत ज़्यादा फेमस है, जैसे कि रथ यात्रा, कलिंग महोत्सव, छऊ महोत्सव, कोणार्क नृत्य महोत्सव और हाल ही में जैसे आयोजित हुई धनु यात्रा। तो इन चीज़ों को दिमाग में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को दिसंबर 2023 के लिए ICC women's player of the month चुना गया है? तो आईसीसी ने दिसंबर 2023 के लिए player of the month award की घोषणा की, जिसमें इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के कारण भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी दीप्ति शर्मा को ICC women's player of the month के लिए देखिए चुना गया है दिसंबर के लिए। ठीक है, वहीं ऑस्ट्रेलिया के कप्तान जो है पैट कमिंस, उनकी शानदार गेंदबाजी के लिए ICC men's player of the month के लिए उन्हें चुना गया है। तो फीमेल में ध्यान रखिएगा दीप्ति शर्मा और मेल में ध्यान रखिएगा पैट कमिंस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, वर्ल्ड चेस चैंपियन को हराने वाले भारत के दूसरे चेस खिलाड़ी कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स, भारत के शतरंज खिलाड़ी रमेश बाबू प्रज्ञानंद ने नीदरलैंड में आयोजित टाटा स्टील मास्टर स्पर्धा में वर्ल्ड चेस चैंपियन जो है डिंग लिरेन उनको हरा दिया है। और इस जीत के बाद रमेश बाबू प्रज्ञानंद विश्वनाथ आनंद के बाद वर्तमान के देखिए वर्ल्ड चेस चैंपियन को हराने वाले भारत के दूसरे खिलाड़ी बन गए। इस जीत के साथ ही लाइव रेटिंग के मामले में विश्वनाथ आनंद को भी उन्होंने पीछे छोड़ दिया है।
और भारत के नंबर वन खिलाड़ी बन गए हैं रमेश बाबू प्रज्ञानंद। भारत के देखिए तमिलनाडु राज्य से संबंधित हैं रमेश बाबू प्रज्ञानंद और उनकी बहन जो है रमेश बाबू वैशाली, दोनों ही ग्रैंड मास्टर हैं। तो ध्यान दीजिएगा, वर्ल्ड चेस चैंपियन को हराने वाले भारत के दूसरे चेस खिलाड़ी कौन बन गए हैं? Ramesh Babu Praggnanandhaa. B answer. Bharat की कौन सी इंश्योरेंस कंपनी पीएसयू स्टॉक में सबसे ज्यादा वैल्यूएशन कंपनी बन गई है? तो फ्रेंड्स, हाल ही के दिनों में ही देखिए life insurance corporation of India LIC ने इतिहास में पहली बार स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को पीछे छोड़कर पीएसयू स्टॉक में सबसे ज़्यादा देखिए वैल्यूएशन वाली कंपनी बन गई है। मतलब एलआईसी का जो मार्केट कैप है वो एसबीआई से भी ज़्यादा हो गया है। एलआईसी का मार्केट कैप जो है वो 5.8 लाख करोड़ रुपए के आसपास है, जबकि एसबीआई का अगर मार्केट कैप देखें तो वो 5.6 लाख करोड़ के आसपास है। तो हाल ही के दिनों में देखिए शेयर में आई तेजी के कारण पीएसयू मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में सबसे मूल्यवान कंपनी जो बन गई है वो कौन सी बन गई है? एलआईसी बन गई है। इस तरीके से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। यहाँ पर हम एलआईसी की बात कर रहे हैं तो भारत की सबसे बड़ी सरकारी जीवन बीमा कंपनी है जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1956 में हुई थी। वर्तमान में चेयरपर्सन कौन है इसके? सिद्धार्थ मोहंती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। 15 जनवरी को भारतीय थल सेना दिवस किसके सम्मान में मनाया जाता है? तो ये सभी को पता होता है कि 15 जनवरी को भारतीय थल सेना दिवस मनाया जाता है, पर किसके सम्मान में मनाया जाता है ये बहुत ही कम लोगों को पता होता है। तो भारतीय थल सेना के पहले भारतीय commander in chief field marshal K M Cariappa के सम्मान में देखिए मनाया जाता है। चूंकि इन्होंने देखिए 15 जनवरी 1949 को भारतीय सेना के पहले भारतीय कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार ग्रहण किया था, इसीलिए 15 जनवरी को हर साल भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है, मतलब भारतीय थल सेना दिवस। हाल ही में देखिए अभी सेवेंटी सिक्स्थ इंडियन आर्मी डे जो है वो सेलिब्रेट किया गया, कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। अगर हम देखिए इंडियन आर्मी से रिलेटेड अगर भारतीय वायुसेना दिवस की बात करें तो वो 8 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है, वहीं नौसेना दिवस जो है वो 4 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा, यहाँ पर भारतीय थल सेना दिवस किसके सम्मान में मनाया जाता है? जनरल के एम करियप्पा के सम्मान में। बी आंसर। अगला क्वेश्चन लेते हैं। पुस्तक Gandhi a life in three campaigns किसके द्वारा लिखी गई है? तो फ्रेंड्स हाल ही में देखिए प्रसिद्ध लेखक एम जे अकबर की पुस्तक Gandhi a life in three campaigns को लॉन्च किया गया है। यह पुस्तक महात्मा गांधी के जीवन और उनके संघर्षों पर आधारित है। इस पुस्तक में मुख्य रूप से गांधी जी के तीन आंदोलन की कहानियों को बताया गया है। 1920 के असहयोग आंदोलन, 1930 के नमक सत्याग्रह और 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन को। ध्यान रखिएगा, Gandhi a life in three campaigns किसके द्वारा लिखी गई है? एम जे अकबर के द्वारा लिखी गई है।
एम जे अकबर की देखिए और भी फेमस बुक्स हैं, जैसे कि Nehru the making of India, बहुत ही फेमस बुक है इनकी ये। कश्मीर बिहाइंड द वैली, ये इनकी इंपॉर्टेंट है, और द शेडो ऑफ सॉर्ट्स, तो ये बुक भी दिमाग में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2024 में भारत की रैंक क्या है? तो हाल ही में ही ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2024 की रैंकिंग जारी की गई, जिसमें भारत को चौथे स्थान पर रखा गया है। ग्लोबल फायर पावर के आंकलन के अनुसार पहले नंबर पर अमेरिका को रखा गया, दूसरे नंबर पर रूस को और तीसरे नंबर पर रखा गया चीन को। ये इंडेक्स जो है 2006 से जारी किया जा रहा है। कौन जारी करता है? ग्लोबल फायर पावर के द्वारा जारी किया जाता है। इंडेक्स में सैनिकों की संख्या, military equipment, financial stability, military resources, industries, geographically conditions, इनके आधार पर रैंकिंग जो है वो दी जाती है। तो कंट्रियों को उनके सैन्य ताकत के आधार पर यहाँ पर रैंकिंग दी जाती है। तो भारत को रखा गया है चौथे स्थान पर। बी आंसर यहाँ पर सही होगा। पहले स्थान पर अमेरिका को रखा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, असम राज्य के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव 2023-24 से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स, असम राज्य सरकार द्वारा 2023-24 के लिए एक असम वैभव, चार असम सौरव और सत्रह असम गौरव पुरस्कार सहित कुल बाईस हस्तियों को नागरिक पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया है। असम वैभव जो है ये असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। 2023-24 के लिए भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश और राज्यसभा सांसद रंजन गोगोई को ये पुरस्कार जो है वो दिया गया है। रंजन गोगोई को यह पुरस्कार न्यायिक क्षेत्र में उपलब्धियों के लिए ये दिया गया है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, सी आंसर सही होगा, रंजन गोगोई। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। परंपरागत खेल जलीकट्टू पोंगल उत्सव के किस दिन आयोजित किया जाता है? देखिए काफी अच्छा क्वेश्चन है। हाल ही में ही तमिलनाडु का पारंपरिक खेल जलीकट्टू का आयोजन किया गया। जलीकट्टू का आयोजन जो होता है ये पोंगल उत्सव के तीसरे दिन किया जाता है, जिसे मट्टू पोंगल के नाम से भी जाना जाता है। जलीकट्टू उत्सव में बैलों के सींग में सिक्कों का एक थैला बांधा जाता है। जो इन सिक्कों के थैले को बैल के सींग से निकाल लेता है वो विजेता होता है। तो इस तरीके का देखिए परंपरागत खेल जलीकट्टू जो है वो पोंगल उत्सव के दिन आयोजित किया जाता है। कहाँ पर? तमिलनाडु में, पोंगल उत्सव के तीसरे दिन। पोंगल उत्सव का आयोजन जो होता है वो चार दिन का होता है। पहले दिन को बोलते हैं भोगी पोंगल, दूसरे दिन को बोलते हैं सूर्य पोंगल, तीसरे दिन को बोलते हैं मट्टू पोंगल और चौथे दिन को बोलते हैं कानूम पोंगल। बहुत बार एग्जाम में देखिए यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चर्चित फास्टैग किस तकनीक पर काम करता है? तो देखिए काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रहा है ये। National highways authority of India NHAI ने टोल भुगतान के लिए रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन तकनीक के उपयोग को बढ़ावा देते हुए एक वाहन एक फास्टैग पहल जो है वो शुरू करी है। इसीलिए सुर्खियों में है एक वाहन एक फास्टैग पहल जो है इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन सिस्टम की इफिशियंसी को बढ़ाने और टोल प्लाजा पर बिना रुके आगे जाने की सेवा को बेहतर करने के लिए शुरू की गई है। फास्टैग की अगर हम बात करें तो एक रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन कार्ड होता है जिसे वाहन की विंड स्क्रीन पर लगाया जाता है। हर एक टोल प्लाजा पर एक रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन रीडर लगा होता है जो कि एक सेंसर के रूप में कार्य करता है। यहाँ पर रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन की हम बात कर रहे हैं बार बार, तो ये एक वायरलेस तकनीक होती है जो किसी वस्तु या फिर व्यक्ति को ट्रैक करने या मिलाने की अनुमति देती है। तो इसी तकनीक का उपयोग किया जाता है फास्टैग के दौरान। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि फास्टैग किस तकनीक पर काम करता है, तो radio frequency identification, C answer बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। चर्चित पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किस वंश के शासक ने कराया था? तो ओडिशा के पुरी में स्थित जगन्नाथ हेरिटेज कॉरिडोर परियोजना का हाल ही में उद्घाटन किया गया वहां के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने। 3700 करोड़ रुपए की देखिए लागत से इस कॉरिडोर का निर्माण किया गया। जगन्नाथ मंदिर की बात करें तो इसका निर्माण 12वीं शताब्दी में पूर्वी गंगा राजवंश के राजा अनंतवर्मन के द्वारा किया गया था। ये मंदिर जो है किस शैली का प्रतीक है? कलिंग वास्तुकला शैली का प्रतीक है। यह हिंदू तीर्थ स्थल चार धाम देखिए तीर्थ यात्रा बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी और रामेश्वरम का एक हिस्सा है। यह वैष्णव संप्रदाय का एक मंदिर है जो कि भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण को समर्पित है। इस मंदिर का वार्षिक रथ यात्रा का उत्सव जो है बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है। तो ध्यान रखिएगा, पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किस वंश के शासक के द्वारा किया गया था? गंगा राजवंश के शासक के द्वारा। डी आंसर। हाल ही के दिनों में देखिए सुर्खियों में रहा क्योंकि वहां पर जगन्नाथ हेरिटेज कॉरिडोर का शुभारंभ किया गया, तो ये इंफॉर्मेशन ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, किस राज्य में नौवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है? तो कहां पर किया गया भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन? हरियाणा के फरीदाबाद में। इस नौवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 में कुल बाईस देशों ने देखिए भाग लिया है। इस बार इसकी थीम क्या थी? Science and technology public outreach in Amritkal. भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का उद्देश्य क्या है? व्यापक स्तर पर लोगों को विज्ञान के लिए प्रेरित करना, छात्रों, शिक्षकों, वैज्ञानिकों, शोधकर्ताओं, इनके लिए एक प्लेटफॉर्म को रेडी करना है। ध्यान रखिएगा, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन जो है वो कब से किया जा रहा है? 2015 से किया जा रहा है। सबसे बड़ा विज्ञान महोत्सव है। ठीक है, इसके नौवें संस्करण का आयोजन हरियाणा में किया गया। डी आंसर। जनवरी 2024 में नीति आयोग द्वारा जारी किए गए सर्वे के अनुसार किस राज्य में सबसे ज्यादा गरीबी घटी है?
तो फ्रेंड्स, भारतीय राज्यों में देखिए उत्तर प्रदेश में गरीबी में सबसे ज़्यादा गिरावट जो है वो दर्ज की गई है और पिछले नौ वर्षों के दौरान करीब छः करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर निकल गए हैं। इसके बाद देखिए बिहार, मध्य प्रदेश और राजस्थान को रखा गया है। इस रिपोर्ट के अनुसार पिछले नौ वर्षों में भारत में लगभग 25 करोड़ लोग जो है वो गरीबी से बाहर निकले हैं और गरीबी जो है इन वर्षों में 29 प्रतिशत से घटकर लगभग 11 प्रतिशत हो गई है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इस राज्य में सबसे ज़्यादा गरीबी घटी है तो उत्तर प्रदेश में। बी आंसर। हाल ही में किस राज्य सरकार ने महतारी वंदना योजना शुरू करी है? तो मध्य प्रदेश सरकार लाडली बहना योजना के तर्ज पर छत्तीसगढ़ सरकार ने महतारी वंदना योजना को शुरू किया है। इस योजना के अंतर्गत हर माह महिलाओं को एक हजार रुपये सरकार द्वारा प्रदान किए जाएंगे। इस योजना का लाभ जो है वो तेईस से साठ वर्ष वाली विधवा या फिर अनाथ देखिए महिलाएं ले पाएगी। ध्यान रखिएगा, महतारी वंदना योजना किस राज्य से संबंधित है? छत्तीसगढ़ से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पाकिस्तान की ओर से आतंकी गतिविधियों को रोकने के लिए भारतीय सेना ने कौन सा अभियान शुरू किया है? तो फ्रेंड्स, पाकिस्तान की ओर से आतंकी गतिविधियों को रोकने के लिए भारतीय सेना ने ऑपरेशन सर्वशक्ति को शुरू किया है। ऑपरेशन सर्वशक्ति के माध्यम से भारतीय सेना पीर पंजाल पर्वतमाला के आसपास होने वाली जो आतंकी गतिविधियां हैं उनको रोकने का काम करेगी। वहीं पर ही उधमपुर में सेना हेडक्वार्टर और सेना की जो उत्तरी कमान है उसकी निगरानी रखने का काम भी करेगी। ध्यान रखिएगा कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? ऑपरेशन सर्वशक्ति। चलिए आगे बढ़ते हैं। बुक एन अनकॉमन लव किसके द्वारा लिखी गई है? तो फ्रेंड, चित्रा बनर्जी के द्वारा लिखित पुस्तक an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy हाल ही में लॉन्च की गई। इस बुक में इन्फोसिस के को फाउंडर नारायण मूर्ति और उनकी पत्नी सुधा मूर्ति के जीवन से संबंधित घटनाओं का वर्णन किया गया है। ध्यान रखिएगा, एन अनकॉमन लव किसके द्वारा लिखी गई है? चित्रा बनर्जी के द्वारा लिखी गई है। लास्ट क्वेश्चन आता है, centre for research on energy and clean air की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो think tank centre for research on energy and clean air ने हाल ही में एक रिपोर्ट जो है वो जारी करी जो कि भारत के प्रदूषित शहरों से संबंधित है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर जो है वो मेघालय का बर्नीहाट बताया गया है, जिसके बाद बिहार का बेगूसराय और उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा को दूसरे व तीसरे स्थान पर रखा है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, बर्नीहाट मेघालय को भारत का सबसे प्रदूषित शहर बताया गया है। तो यहाँ पर 14 जनवरी से लेकर 20 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कंप्लीट होते हैं। I hope आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है या फिर Monthly Current Affairs की पीडीएफ लेना है तो आप crazy GK trick application download कर लीजिए, वहां पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही में फ्रेंड्स, अगर आप देखिए crazy gktrick की Yearly Current Affairs बुक शंखनाद को लेना चाहते हो, Hindi और English दोनों वर्जन में देखिए अवेलेबल है। कमेंट बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, वहां पर क्लिक कर कर सीधे आप ऑर्डर कर सकते हो। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है आपके एंड से, तो जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक ऑर्डर नहीं करी है तो ऑर्डर कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज का इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.